Welcome back student. तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को आपके सामने बहुत सारे एग्ज़ाम्स हैं, जैसे कि एसएससी जीडी, यूपीएसआई और ग्रुप डी की एग्ज़ाम भी आने वाली है। इसके मद्देनज़र मैं आप लोगों को कुछ खास खास सवालों को काफ़ी बेहतरीन तरीके से समझाने जा रहा हूँ और आज आपको इस वीडियो में मैं काफ़ी यूनिक चीज़ सिखलाने जा रहा हूँ। बने रहिए इस वीडियो में अंत तक। तो आप लोग जो बोर्ड पर इस तरह का सवाल देख रहे हैं, इस तरह के सवाल को कैसे सबसे आसान तरीके से हम लोग बनाएं बिना किसी फार्मूला के, तो वो आज मैं आप लोग को सिखाने जा रहा हूँ। स्वागत है हमारे इस चैनल पर, बने रहिए इस वीडियो में अंत तक। तो चलिए फिर शुरुआत करते हैं आज के इस बेहतरीन वीडियो का और सीखते हैं कुछ स्पेशल। तो यहाँ पर स्टूडेंट्स आप लोग देख रहे हैं कि यदि x plus one by x बराबर तीन, तो x पर पावर पाँच प्लस वन बाई एक्स पर पावर पाँच बराबर वाट, क्या मान होगा इसका? ऐसा सवाल बहुत बार आता है, हम लोग कभी-कभी इसमें उलझ जाते हैं, लेकिन इसको समझना है इस तरीके से ताकि कभी उलझने की नौबत ही ना आए। तो आइए सबसे पहले हम लोग यहाँ पर इसके बारे में कुछ हम लोग चिन्ह के मैटर को समझते हैं कि जब भी इस तरह का सवाल हो तो चिन्ह को हम लोग किस तरह से डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पर गौर कीजिए, आपका जो सवाल में जो पहला स्टेप दिया गया x plus one by x equal to three, और दूसरा स्टेप जो दिया गया है x पर पावर पाँच प्लस वन बाई एक्स पर पावर पाँच, तो दोनों जगह यहाँ पर चिन्ह प्लस है। अगर दोनों जगह चिन्ह प्लस हो तो हम लोग इसके लिए माइनस का प्रयोग करेंगे, ठीक है। यहाँ जो हम लोग चिन्ह का अभी इस समय पहले हम लोग बंटवारा कर लेते हैं, और इसके अलावे अब कोई भी कंडीशन हो, चाहे दोनों जगह माइनस हो, चाहे पहला प्लस दूसरा माइनस मांगे या पहला माइनस दूसरा प्लस मांगे, ये सारे कंडीशन में हमें कौन सा चिन्ह प्रयोग करना है, प्लस चिन्ह का प्रयोग करना है। सिर्फ दोनों जगह प्लस रहने पे ही हम लोगों को माइनस का प्रयोग करना है। तो समझ गए होंगे इस बात को। अब आइए यहाँ पर हम लोग चलते हैं सवाल के तरफ। मान लीजिए अगर आपके पास एक सवाल है कि x plus one by x बराबर है आठ, तो x square plus one by x square बराबर वाट। हम लोग एक तरफ से चलेंगे क्योंकि x पर पावर पाँच वाला सवाल बनाने के लिए हम लोगों को ये दो तीन चार सभी को सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि ऐसा जब भी सवाल होगा तो ये जो चिन्ह का प्रॉब्लम है प्लस और प्लस, यानी दोनों जो प्लस है तो हम लोग माइनस का प्रयोग करेंगे। और करना क्या, देखिए जब स्क्वायर का कंडीशन हो तो जो value x plus one by x का यहाँ पर दिया गया है, इस वैल्यू को हम लोगों को मेन वैल्यू लेकर चलना है। तो आठ पर पावर दो है, ठीक है, आठ पर पावर दो है तो ये हम कर देंगे सबसे पहले। सबसे पहले जो मान दिया जाएगा उसका स्क्वायर कर लेंगे। और इसके बाद देखिए यहाँ पर हम लोगों को प्लस प्लस रहने पे माइनस चिन्ह का प्रयोग करना है, माइनस तो माइनस क्या करना है, दो करना है, यानी कि आठ का स्क्वायर चौंसठ माइनस दो बराबर इसका बासठ हो गया सही जवाब। अब अगर इसी जगह पर आपके पास सवाल हो x plus one by x बराबर सात, तो x square minus one by x square बराबर वाट, तो आपको क्या करना है, यहाँ वैल्यू सात दी गई है x plus one by x की, तो सात का स्क्वायर और हमने क्या कहा, सिर्फ प्लस प्लस में माइनस का प्रयोग करेंगे, बाकी कोई भी कंडीशन हो, चाहे प्लस माइनस हो, चाहे माइनस माइनस हो, चाहे माइनस प्लस हो, हर एक कंडीशन में हमें यहाँ पर प्लस का प्रयोग करना है। तो प्लस टू करेंगे तो सात का स्क्वायर उनचास और प्लस टू इक्वल टू हो जाएगा हमारा फिफ्टी वन। तो उम्मीद है कि इस चीज़ को आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। और आइए अब हम लोग चलते हैं, जब पावर तीन वाली कंडीशन हो तो हम लोग क्या करते हैं। तो आइए यहाँ पर सवाल देखते हैं। अगर इसी जगह पर आपका इस तरह से सवाल हो जाए कि x plus one by x बराबर आठ है, तो आपसे सवाल पूछा जाए x पर पावर तीन प्लस वन बाई एक्स पर पावर तीन की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, देखिए यहाँ पर दोनों जगह प्लस है माइनस का प्रयोग करेंगे, लेकिन यहाँ पे करेंगे क्या, सबसे पहले जो आपको यहाँ पर दी गई है संख्या, इसका सबसे पहले हम लोग क्यूब कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पावर तीन वाला कंडीशन है तो हम लोग इसका क्यूब कर लेते हैं। दोनों जगह प्लस है तो माइनस का प्रयोग करेंगे, लेकिन यहाँ पे क्या माइनस क्या करना है इसको भी जानना जरूरी है। तो ये जो आपका मान है और इसको थ्री, ये पावर वाला थ्री के साथ मल्टीप्लाई करके तब माइनस करेंगे, यानी आठ गुना तीन, ठीक है। यहाँ यानी ये तीन से ही मल्टीप्लाई करना है, जो भी मान होगा, यहाँ सात होगा तो सात तिया इक्कीस, यहाँ पाँच होगा तो पाँच तिया पंद्रह, यहाँ दो होगा तो दो तिया छः, इस तरह से हम लोग को करना है। तो आठ का क्यूब हमारा पाँच सौ बारह है, माइनस आठ तिया चौबीस हो गया, तो यहाँ पर हमारा चार सौ अठासी इस सवाल का हो गया सही जवाब। अब मान लेते हैं कि अगर आपको इस तरह सवाल दे दिया जाए x minus one by x equal to root three दे दिया जाए, तो आपसे कहा जाएगा x cube minus one by x cube की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देखा कि सबसे पहले दोनों जगह माइनस है, तो दोनों जगह माइनस के लिए हम लोग प्लस का प्रयोग करेंगे, यानी सबसे पहले जो मान दिया गया है उसका क्यूब कर लेंगे, और क्यूब करने के बाद प्लस प्लस क्या करना है, सेम वही कंडीशन क्यूब वाला कंडीशन है, तो रूट थ्री को यहाँ तीन से गुना करेंगे यानी कि थ्री रूट थ्री। तो यहाँ पर आपका रूट थ्री का जो क्यूब है वो आपका हो जाएगा, देखिए दो बार रूट थ्री होने पर थ्री हो जाता है, एक और रूट थ्री एक्स्ट्रा है तो थ्री रूट थ्री और प्लस फिर थ्री रूट थ्री, यानी तीन तीन छः रूट थ्री इसका आंसर आपका निकल कर सामने आ गया। अगर इसी जगह पर अगर यहाँ पर दोनों जगह अगर प्लस होता तो यहाँ पर three root three minus three root three equal to यहाँ पर जीरो हो जाता। तो कितना मज़ा आ रहा होगा ज़रूर हमें कमेंट में बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर कीजिए, साथ ही हमारे इस चैनल पर बने रहिए क्योंकि हम आपको बिल्कुल मैथ की सबसे सुपर बेहतरीन लॉजिक सिखाते हैं और बेहतरीन सवाल भी लेकर आते हैं ताकि आप लोगों को हर एग्जाम की दृष्टि से तैयार किया जा सके। तो चलिए फिर अगले स्टेप पे हम लोग चलते हैं। अब सवाल यहाँ पर हम लोग लेते हैं, जब पावर चार वाली कंडीशन हो तब हम लोग क्या करेंगे। तो यहाँ पर स्टूडेंट क्या, अगर आपके पास x plus one by x बराबर आपको दे दिया है थ्री, आपसे सवाल पूछा जाए x पर power four minus one by x पर power four equal to what. तो जब फोर की कंडीशन होती है तो हम लोग इसको टू प्लस टू में लेकर चलेंगे, यानी कि हमने जो सबसे पहले स्क्वायर वाला में जो काम किया था उसको हमें दो बार करना है। तो कैसे करेंगे आइए यहाँ समझते हैं। जो वैल्यू दी गई है थ्री, थ्री का स्क्वायर कर लेंगे और दो वाला ही काम करना है, यानी कि माइन जब दोनों जगह यहाँ प्लस माइनस है तो हम लोगों को प्लस का प्रयोग करना है, प्लस क्या करना है दो, जो हम स्क्वायर वाला में करते थे। तो तीन का स्क्वायर नौ, दो ग्यारह हो गया। अब इसी चीज़ को एक बार और रिपीट करना है, यानी ग्यारह का स्क्वायर प्लस दो, तो ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस प्लस दो बराबर एक सौ तेईस हो गया इस सवाल का हमारा सही जवाब। तो उम्मीद है कि इस चीज़ को आप लोग सीख गए होंगे। अब आपको मैं सिखाने जा रहा हूँ x पर पावर पाँच और x पर प्लस वन बाई एक्स पर पावर पाँच के कंडीशन में हम लोग इसे कैसे सॉल्व करते हैं। तो चलिए फिर अब हम लोग देखते हैं। अब जो मेन सवाल आपका है, जो सबसे पहले हमने यहाँ पर लिख कर रखा था, यदि x plus one by x बराबर तीन तो x पर पावर पाँच प्लस वन बाई एक्स पर पावर पाँच बराबर हुआ। घबराने की जरूरत नहीं है दोस्तों, ये भी बिल्कुल उतना ही आसान है जितना अभी तक आप देखते आ गए। जब आपको x पर पावर पाँच प्लस वन बाई एक्स पर पावर पाँच मांगा जाएगा तो हम लोग क्या करेंगे, इसको दो प्लस तीन कर लेंगे।
यानी पहले हम लोग को स्क्वायर का काम करना है, फिर उसका हमको क्यूब का काम करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको तीन दिया गया है, इस तीन को हम लोगों को क्या करना है, तीन का हम लोग कर लेंगे स्क्वायर, माइनस कर लेंगे दो, यानी नौ माइनस दो बराबर सात। इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, क्यूब का काम करेंगे। तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा तीन का क्यूब, और हम लोग यहाँ पर क्या करते थे, मान को हम लोग तीन से मल्टीप्लाई करते थे, तो तीन तिया नौ, यानी कि यहाँ हम लोग माइनस क्या करेंगे, दोनों जगह प्लस है तो माइनस यहाँ भी करना होगा, तीन गुना तीन, तो यहाँ से हमारा तीन का क्यूब सत्ताईस और सत्ताईस माइनस नौ ये हमारा हो गया अट्ठारह। अब देखिए ये जो हम पावर पाँच वाला जो मान निकालते हैं, तो पहले तो हम लोगों ने ये दो काम कर लिया, नंबर एक नंबर दो। अब इसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा काम करना है। अभी ये आपका x to the power five plus one by x to the power five ये नहीं निकला है। यहाँ पर लोग क्या करेंगे, सीधी सी जब यहाँ पर हम लोग दोनों मान निकाल लेंगे तो बस कुछ नहीं करना, इस दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे, अठारह गुना सात एक सौ छब्बीस हो जाता है, और ये जो वैल्यू दिया गया थ्री इसको कर लेंगे माइनस, तो यहाँ पर आपका हो जाएगा वन ट्वेंटी थ्री, ये आपका हो जाएगा इस सवाल का सही जवाब। यानी कि अब आप इसको पूरी तरह से समझ गए होंगे कि एक्स पर पावर पाँच प्लस वन बाई एक्स पर पावर पाँच का मान हम लोग कैसे निकालते हैं। तो ये आपने देख लिया, यहाँ पर ये तीन पर पावर दो पहले हमने किया स्क्वायर वाला काम, फिर उसी मान का हमने फिर किया क्यूब का काम, और फिर जब दोनों मान निकल गया तो उसको हमने मल्टीप्लाई करके और जो दिया गया मान उसको माइनस कर लेते हैं, तो ये हमारा आंसर निकल कर आ गया। तो उम्मीद है कि दोस्तों काफ़ी बहुत इंपॉर्टेंट ही चीज़ आप लोगों ने आज सीखा है और काफ़ी अच्छे तरीके से सीखा भी होगा। उम्मीद करते हैं कि इसी तरह की जो है लॉजिक आप लगातार हमारे इस चैनल पर सीखते रहेंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही, एक और नए वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।